Good morning student. Today our topic is activities for special able children, यानी कि विशेष तरह के बालक या विशेष तरह के बच्चे। अब हमारे को ये समझना जरूरी है कि विशेष तरह के बच्चे किस तरह के होते हैं। हर बच्चे में सीखने की गति व समझने की सामान्य रूप से सेम होती है, लेकिन कुछ एक लोगों में व्यक्तित्व रूप में इनमें भिन्नता मिलती है। कुछ की सीखने की गति बहुत अधिक होती है और कुछ में धीमी होती है। कक्षा में अधिकतर जो छात्र होते हैं वो सामान्य होते हैं और सामान्य रूप से वो किसी भी चीज़ को सीखते हैं। अतः अध्यापक जो होता है, जो अपने टीचिंग का जो एक्टिविटीज़ या कार्यक्रम होता है, उसकी व्यवस्था उन सामान्य बच्चों को ध्यान में रखकर नियोजित करता है। परंतु कुछ एक विशेष टाइप के बालक होते हैं, बच्चे होते हैं, जिनकी सीखने की रफ्तार बड़ी धीमी होती है या कोई ना कोई उनमें डिसेबिलिटी होती है। तो ऐसे बच्चों को भी ध्यान में रखकर टीचर जो होते हैं वो क्लास में टीच करते हैं, पढ़ाते हैं, बच्चों को सिखाते हैं। हमारे भारतीय संविधान 93 में संशोधन में शिक्षा का एक शिक्षा एक मौलिक अधिकार है। अतः किसी भी बच्चे को किसी भी तरह की मानसिक दृष्टि, श्रवण या कोई शारीरिक रूप से कोई अपंगता दिखाई दे, तभी भी उस बच्चे को शिक्षा का पूरा अधिकार है। अतः उसकी व्यवस्था के लिए बच्चों को सामान्य असामान्य व्यवस्था में नहीं बांटा जा सकता है। लेकिन आज के टाइम में स्पेशल जो विशेष तौर से कुछ एक बच्चों में डिफॉर्मिटी होती है, उन बच्चों के लिए स्पेशल स्कूल भी चलाए जा रहे हैं। साथ में स्कूलों में एक स्पेशल टीचर भी दिया जा रहा है। लेकिन उसकी व्यवस्था के साथ साथ कुछ एक बच्चों में छोटी छोटी विशेष तौर पे कमियाँ होने के बावजूद भी ऐसे बच्चों को अब स्पेशल स्कूलों में स्पेशल टीचरों के हवाले नहीं किया जा सकता है। अतः ऐसे स्पेशल बच्चों की एक्टिविटीज़ कैसी होनी चाहिए और उनकी एक्टिविटीज़ कैसी होती है, जो स्पेशल एबल्ड चिल्ड्रन होते हैं उनमें क्या क्या विशेषताएँ होती हैं। जैसे बालक रूप, लक्षण, क्षमता में भिन्न होते हैं, या बच्चों में शारीरिक मानसिक संवेदा संवेगात्मक कोई भिन्नता होती है, या बच्चों में कक्षा में सामान्य शिक्षा का लाभ नहीं उठा पाते हैं, या बच्चों में विशेष टाइप की कोई विशेष तौर पर उनको कोई सुविधा की आवश्यकता होती है जो नहीं मिल पाती है, या फिर शारीरिक और मानसिक, सामाजिक, भावनात्मक या शैक्षणिक उपलब्धियाँ जैसी व्यवस्था नहीं हो पाती है। अब बात आती है कि activities for special able children की विशेष टाइप के बच्चों के लिए किस तरह की एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। पहला आता है विजुअल एक्टिविटीज़। विजुअल एक्टिविटीज़ का मतलब है कि जिसमें हमारे को ज़्यादा ज़्यादा स्क्रीन, टीवी या फिर कंप्यूटर ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे बच्चों को वो चीज़ प्रॉपर तरीके से दिखाई दे और उस एक्टिविटीज़ को प्रॉपर बच्चे देख सकें। अब उसमें कुछ एक बच्चे ऐसे होते हैं जिनको दिखाई नहीं देता है, लेकिन हमारे लिए उनकी सेंसरी सिस्टम को डेवलप करने के लिए कुछ एक इंस्ट्रूमेंट होने चाहिए जिससे वो उनको टच करके अपने नर्वस सिस्टम महसूस करके एक्टिव एक्टिव हो सके या समझ सके। नेक्स्ट आता है dance. Dance special abled special abled children के बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। डांस एक्टिविटीज़ से बच्चों को का मन जो होता है वो एकाग्र होता है और वो खुशी महसूस करते हैं। यानी कि डांस एक ऐसी व्यक्तिगत तौर पे एक ऐसी खुशी है जिसमें बच्चे उस सारी एक्टिविटीज़ को करते हुए ये सब भूल जाते हैं कि हमारे में भी कोई डिफॉर्मिटी पाई जाती है। नेक्स्ट आता है मोल्ड क्ले, यानी कि क्ले बच्चों के पास देना, उसकी व्यवस्था से वो अपने एक नेचुरली नेचुरलिस्ट लर्निंग या सीखने की व्यवस्था से उसमें मॉडिफाई कर सके, अपनी भावनाओं को व्यक्त कर सके। नेक्स्ट आता है आउटडोर प्ले टाइम, यानी कि बच्चों को आउटडोर प्ले टाइम देना चाहिए। उन बच्चों को क्लास से बाहर निकाल कर ग्राउंड में किसी भी तरह का खेल या फ्रीडम टाइम में उन फ्रीडम टाइप में उन बच्चों को खुद खेलने दे छोड़ देना चाहिए, जिसमें छोटे छोटे ब्लॉक्स में हम सैंड रख सकते हैं, रेत रख सकते हैं, जिसमें बच्चे अपनी स्वतंत्रता को महसूस करते हुए उससे खेल सकते हैं। ऐसी आउटडोर एक्टिविटीज़ प्ले प्ले देना या टाइम देना। ओरल, जिसमें आता है ऑडिटरी और म्यूजिकल। ओरल में क्या है कि बच्चों को ऐसे संगीत या म्यूजिकल सिस्टम को सुनाना जिसको वो महसूस करें और महसूस करने के बाद उसको व्यक्त करें और उसकी सेंसरी सिस्टम सेंसरी सिस्टम को एक्टिवेट करें। नेक्स्ट आता है योगा। योगा बच्चों के माइंड और आत्मिक अवेयरनेस के लिए बहुत ज़रूरी है, जिससे बच्चों को अवेयरनेस आए, बच्चे का माइंड स्वस्थ हो जाए, बच्चे शारीरिक रूप से स्वस्थ स्वस्थ हो सके और एक अच्छी फिजिकल रूप से एक एक्टिविटीज़ कर सके और उन सब चीज़ों पे वो ध्यान दे सके, यानी कि सेल्फ अवेयरनेस के लिए योगा ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है स्क्रैप बुक। स्क्रैप बुक की एक्टिविटी ऐसे एक स्क्रैप बुक में हर एक पेज का कलर डिफरेंट होता है। ऐसी डिफरेंट कलर की स्क्रैप बुक लेने से बच्चों को एक तो कलर से रिलेटेड ज्ञान होता है, बाकी जैसे आदमी की इच्छा होती है कि वो किसी भी कलर को अपने हिसाब से पसंद करता है, नापसंद करता है। वैसे बच्चे बच्चे स्क्रैप बुक का जब यूज़ इस्तेमाल करते हैं या यूज़ करते हैं तो उनका सेंसरी अवेयरनेस होती है। फॉर एग्जांपल के लिए जैसे जैसे कि जैसे कि आई आइज़ ब्लाइंडनेस होती है। आई ब्लाइंडनेस में जब डॉक्टर के पास उसको चेक कराते हैं तो डॉक्टर एक स्क्रैप बुक देता है। उस स्क्रैप बुक में डिफरेंट टाइप के कलर के डॉटीज़ होते हैं और उन डॉटीज़ में कुछ एक कुछ एक अक्षर लिखे होते हैं, जैसे वन, टू, थ्री। तो उसमें क्या होता है कि वो आपकी सेंसरी अवेयरनेस को अवेयर करते हैं। कई बार बच्चों को प्रॉपर नहीं दिखाई देते हैं, कई बार बच्चे उसको विजुअली तरीके से देख पाते हैं, कई बार नहीं देख पाते हैं। उससे क्या होता है कि सेंसरी अवेयरनेस होती है। इसके लिए स्क्रैप बुक एक्टिविटीज़ बच्चों को देनी चाहिए। नेक्स्ट आता है लास्ट जो है हमारा, वो फ़िज़िकल फ़िज़िकल यानी कि फ़िज़िकल का मतलब है कि कनेस्थेटिक, यानी कि फ़िज़िकल में कनेस्थेटिक एक्टिविटीज़ यानी कि फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, जिसमें बच्चे छोटी छोटी एक्टिविटीज़ करेंगे, जिनको कनेस्थेनिक वर्ड्स शब्द यूज़ करते हैं, और वो सारी एक्टिविटीज़ होती है वो बच्चे अपने अनु अनु अनुसार अपने अकॉर्डिंग और टीचर के अकॉर्डिंग करते हैं। जैसे बच्चों को ज, सिंपली जंप कराना या उठक बैठक कराना या बच्चों को धीरे धीरे दौड़ाना, ऐसी छोटी छोटी एक्टिविटीज़ स्पेशल जो विशेष टाइप के जो बच्चे होते हैं उनको कराई जाती है, ताकि उनमें ज़्यादा से ज़्यादा उन बच्चों का माइंड और उनकी व्यवस्था और उनमें अवेयरनेस आ सके, ताकि वो अच्छे तरीके से सीख सकें। Thank you.